नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ Raj Halwai Raj Halwai recipe में आप सभी का स्वागत।
तो दोस्तों, Raj Halwai Recipe में आज बनेगा चने दाल के लड्डू। ये देखिए, इसमें ड्राई फ्रूट ऐड करके और बहुत टेस्टी बना के तैयार करते हैं। और इसको कुछ दूसरे तरीके से बनाया जाता है। ये जिस तरह हम घर में बनाते हैं उस तरह आसान तरीके से हम बना के दिखाते हैं। ये देखिए, इस तरह जब दाल हम भिगो देते हैं तो ये बिल्कुल जब सॉफ्ट हो जाता है, ये दो घंटा हमें भिगोना पड़ता है, उसके बाद ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाता है। इसको अच्छी तरह हमने धो लिया है, उसके बाद में मिक्सी की जार में हम ऐड कर देंगे। ये दाल हमने एक कप भिगोया था, वज़न में 200 ग्राम था। और इस तरह हमने मिक्सी की जार में ऐड करके और इसको हम दरदरा पेस्ट बना लेंगे। और पानी भी ज़्यादा ऐड नहीं करना है, इसको थोड़ा गाढ़ा रखना है, इसे हमें टिक्की बना के फ्राई करना है। तो ये देखिए, इस तरह दरदरा सा हमारा बैटर बन के तैयार है। ये देखिए, बिल्कुल गाढ़ा है, ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना, नहीं तो ये जल्दी टिक्की सी नहीं बनती है। जो हम टिक्की बना के फ्राई करेंगे तो वो गिल्ली हो जाती है, तो सही नहीं बनती है। यहाँ हमने शुद्ध घी यूज़ किया है। आपको शुद्ध घी में बनाना तो शुद्ध घी भी बनाइए, आपको रिफाइंड ऑयल में बनाना तो रिफाइंड ऑयल में बनाइए, जो भी आपके पास ऑयल हो उसमें बना सकते हो। और ये देखिए, इस तरह हम छोटी-छोटी टिक्की पतली कर देंगे हाथों पे। हाथों में पानी लगाना पड़ता है बार-बार, और इस तरह पानी लगा के इस तरह हम छोड़ते जाते हैं। ये देखिए, इस तरह हम हाथ में पानी लगा लेते हैं और इस तरह ये देखिए छोटी सी टिक्की सी बना के हाथों से फ्लैट कर देते हैं और इस तरह डालते जाते हैं। ये देखिए, और इस तरह ये टिक्की सी फ्राई होती जाती है। तो इसको हम पैन को भर लेंगे। जब पैन हमारा अच्छी तरह भर जाता है तो इसको अच्छी तरह पका लेते हैं, तब हमारी टिक्की अच्छी तरह पक जाती है। और इस तरह हम बना के तैयार करेंगे। तो इस तरह हम छोटे-छोटे पकौड़ी जैसा बना के इसमें फ्राई करते हैं। इस तरह हल्का सा फ्लैट करते जाते हैं, लेकिन हाथों में हमें हमेशा पानी लगाना पड़ता है, तब ये हमारे हाथों से छूट जाते हैं तेल में और इस तरह ये पकते रहते हैं। तो इस तरह हम घर में बना सकते हैं आसानी से। जो आपके पास झाड़ना ना हो तो ये दानेदार बन जाता है। इस तरह आप लड्डू बना सकते हो। बहुत टेस्टी लड्डू ये चने के दाल के बनते हैं। तो इसको जब हल्का सा ब्राउन करके और इसको हम निकाल देते हैं। ये देखिए, दाल हमने जो भिगोया था वो एक कप था और वज़न में 200 ग्राम था चने की दाल। और इस तरह ये देखिए गाढ़ा सा पेस्ट बना लिया। इस तरह टिक्की जी पतली सी इसमें हम डालते जाते हैं और इसको फ्राई करते जाते हैं। ये देखिए, मीडियम सेक होना चाहिए, ज़्यादा सेक भी ना हो कि हमारा तुरंत लाल हो जाए। इसको अच्छी तरह अंदर तक पकना चाहिए। तो ये देखिए बिल्कुल लाल हो गया है, इसको भी हमने निकाल दिया है। तो इसको हम छोटे-छोटे पीस में तोड़ देते हैं। ये देखिए, ये सारा हमने फ्राई करके निकाल दिया है। अब हम छोटे-छोटे पीस में इसको तोड़ देंगे।
ये देखिए, इस तरह हम बिल्कुल छोटे छोटे पीस में तोड़ देंगे, इसको मिक्सी करेंगे, क्योंकि छोटा पीस होगा तब मिक्सी जल्दी हो जाता है, इसलिए हमने छोटा पीस कर दिया है। और इस तरह मिक्सी की जार में ऐड करके थोड़ा थोड़ा हम ऐड करेंगे, दो बार हम कर लेंगे, क्योंकि मिक्सी भी ख़राब हो सकती है, ज़्यादा ना ऐड कर करें तो ये देखिए पूरे बारीक दाने की बन जाती है, बिल्कुल बारीक मोतीचूर जैसा ये दाना बन जाता है और इससे हमारे लड्डू बहुत टेस्टी बनते हैं। तो इस तरह हम बनाएंगे चने के दाल के लड्डू। यहाँ हमने लो मीडियम फ्लेम पे गैस ऑन किया है और वन फोर कप हमने शुद्ध घी ऐड किया है। वजन में ये साठ ग्राम है। जब घी हमारा गर्म हो जाता है, ज़्यादा नहीं गर्म होना चाहिए, बस थोड़ा मीडियम सा गर्म हो तो इसमें हम काजू ऐड कर देते हैं। ये देखिए बिल्कुल हल्का गर्म है और इसमें बादाम भी ऐड कर देते हैं। ये पच्चीस पच्चीस ग्राम हमारा काजू बादाम है और पच्चीस ग्राम हमारा मगज तरबूज है, या मतीरे के बीज भी कह सकते हो। तो इस तरह ये हम इसको फ्राई कर देंगे। ये देखिए इस तरह हम फ्राई करते रहेंगे। जब हल्का सा फ्राई हो जाता है तो इसमें हम वही दरदरा पाउडर ऐड कर देंगे। ये देखिए ये बिल्कुल दानेदार है, ये भी साथ में हल्का सा भून लेंगे। यहाँ हम गैस का फ्लेम लो मीडियम पे कर लेंगे और थोड़ी देर तक, मतलब हम दो चार मिनट इसको इस तरह भूनते रहेंगे। ये देखिए, जिससे एक एक दाने भी हमारे अच्छी तरह पक जाते हैं, क्योंकि हमने इसको मिक्सी किया है, दाने दाने से बने हुए हैं। अब इसको इस तरह हम अच्छी तरह भूनने के बाद गैस का फ्लेम हम बंद कर देते हैं थोड़ी देर बाद, और उसके बाद में इसको गैस चूल्हे से दूसरे चूल्हे पे रख देते हैं, बंद वाले पे। ये हमारा बंद चूल्हा है, इस पे हम रख दिए हैं। अब इस चूल्हे पे हम बनाएंगे चाशनी। यहाँ हमने कढ़ाई रखा है और हाफ कप पानी ऐड किया है, मतलब हमने एक सौ पच्चीस एम एल पानी ऐड किया है और एक कप हमने शुगर ऐड किया है। शुगर हमारा दो सौ ग्राम है। और इस तरह इसकी चाशनी बनाने के थोड़ी देर बाद ये हमारा शुगर मेल्ट हो जाता है, उबाला आ जाता है और चाशनी बन के कंप्लीट हो जाती है। ये देखिए यहाँ चाशनी हमारी एक मिनट तक उबलती रहती है। उसके बाद इसमें हम फूड कलर ऐड कर देंगे। फूड कलर कोई ज़रूरी नहीं है, आपको अपने घर में खाना तो फूड कलर कोई भी ज़रूरी नहीं, आप ना भी लगाइए तब भी चलेगा। तो इस तरह एक मिनट पकने के बाद थोड़ी सी पतली तार की चाशनी बन जाती है। ये दिखाता हूँ, ये देखिए ये टूटती हुई तार चाहिए, ज़्यादा तार से टाइट हो जाते हैं लड्डू, इसलिए ये और हल्का सा चिपचिपा सा ही होना चाहिए, तभी हम ऐड कर देते हैं। ये देखिए ये भुना हुआ ड्राई फ्रूट और ये हमारा दानेदार दरदरा पाउडर इस तरह ऐड कर देंगे। ये देखिए साथ में इलायची का पाउडर टेस्ट के लिए ऐड कर देंगे और इस तरह हम एक दो मिनट इसको चाशनी में पकाएंगे। ये देखिए तुरंत हमारी चाशनी अच्छी तरह भर जाती है और ये दाने से मुलायम करने होते हैं, तो इसको एक मिनट तक अच्छी तरह उबलने देते हैं, तुरंत ये चाशनी अब्जॉर्ब कर लेती है। ये देखिए इसको एक मिनट तक अच्छी तरह पका लेते हैं, जिससे बूंदी सी मुलायम हो जाती है, बारीक दाने की होती है, इससे मुलायम हो जाती है। उसके बाद में यहाँ गैस का फ्लेम बंद कर देंगे।
इसको कढ़ाई से निकाल कर एक ट्रे में पलट देते हैं, क्योंकि चाशनी हमारी सारी अच्छी तरह सूख चुकी है, बूंदी ने अब्जॉर्ब कर लिया है। अब इस तरह हम फैला देते हैं कि ये ठंडा हो जाए। ये देख, तो उसके बाद जब ये ठंडा हो जाता है, पाँच सात मिनट ये पड़ा रहता है, हल्का सा गुनगुना सा जब रह जाता है तब इसको हम लड्डू बनाते हैं। ये देखिए अभी ठंडा हो गया, ये देखिए हल्का सा गुनगुना है। इस तरह हम लड्डू बनाते चले जाएंगे। ये देखिए, और इस तरह के लड्डू बहुत टेस्टी और सॉफ्ट बनते हैं। अपने घर में आसानी से आप बना सकते हो। हलवाई को जो करते हैं, हलवाई अच्छी तरह भिगो देते हैं। भिगोने के बाद ज़्यादा घी में इसको भूनते हैं तो उसमें घी ज़्यादा लगता है, इसमें घी कम लगता है और लड्डू भी टेस्टी बनते हैं। तो ये देखिए अच्छी तरह हमने बांध दिया है, पूरे दानेदार बारीक से लड्डू दिखाई दे रहे हैं। ये लड्डू बिल्कुल बारीक मोतीचूर जैसा तैयार हो जाता है और काफ़ी टेस्टी होते हैं। तो इस तरह आप आसानी से अपने घर में चने के दाल के लड्डू बना सकते हो। उसके बाद आप दोस्तों हमारे चैनल पे जाइए तो हमारे चैनल पे हर एक तरह की मिठाई अपलोड है, आप देख सकते हो और बनाना सीख सकते हो। तो ये लड्डू हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए हमारे सब लड्डू बनके कंप्लीट हैं और इस तरह आसानी से लड्डू हमारा बन जाता है। कोई भी इसको आसानी से बना सकता है। उसके बाद इस लड्डू को हम आपको तोड़ के दिखाते हैं। बहुत सॉफ्ट और टेस्टी लड्डू बनके तैयार है। ये देखिए एक एक लड्डू बिल्कुल मोतीचूर जैसे लड्डू दिखाई दे रहे हैं। ये देखिए बिल्कुल अंदर चाशनी चमक रही है। तो इस तरह आप टेस्टी लड्डू बना सकते हो। और दोस्तों आप हमें Instagram और Facebook पे भी फॉलो कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में हमारा लिंक दिया हुआ है। और दोस्तों सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, हमें आप लोगों का प्यार अच्छी तरह मिल रहा है।